नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube news channel KARAMCHARI UNION पर मैं आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूं। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने पेंशनर्स के हक में फैसला सुनाया है। जी हां दोस्तों, पेंशन भोगियों की शानदार जीत हुई है। सभी पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए ये अत्यंत महत्वपूर्ण है, इसलिए ज़रूर देखें। दोस्तों, क्या पूरी अपडेट निकल कर आ रही है हम आपको वीडियो में शेयर करेंगे। दोस्तों, आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, जिससे आपको आने वाली सभी पेंशनर्स और केंद्रीय कर्मचारियों से संबंधित सभी लेटेस्ट जो न्यूज़ अपडेट है मिलती रहें। चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि पेंशन देने का मूल आधार सेवानिवृत्त कर्मचारी को वृद्धावस्था में सम्मानित जीवन जीने का साधन उपलब्ध कराना है। जी हाँ दोस्तों, इस बात को हमेशा ध्यान में रखा जाना चाहिए कि इस तरह के पेंशन देने का मूल आधार सेवानिवृत्त कर्मचारी को वृद्धावस्था में सम्मानित जिंदगी जीने का साधन उपलब्ध कराना है तथा इस प्रकार के लाभ से किसी भी कर्मचारी को अनुचित तरीके से, खासकर बारीकियों के आधार पर वंचित नहीं किया जाना चाहिए। दोस्तों, ये क्या पूरी खबर निकल कर आ रही है आप देख सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसले में कहा है कि पेंशन कोई उपहार नहीं है। जी हाँ दोस्तों, पेंशन कोई उपहार या गिफ्ट नहीं है जो सरकार उन्हें बिना बात के देती है, बल्कि जो सरकार है उसको उसे एक उपहार समझकर इस प्रकार से नहीं दिया जाना चाहिए जिसका भुगतान सरकार अपनी मर्जी से करे, बल्कि यह एक सेवानिवृत्त कर्मचारी के लिए समाज कल्याण का एक उपाय है ताकि कर्मचारी नौकरी के बाद भी सम्मानित जीवन तरीके से जीवन यापन कर सके। न्यायमूर्ति संजय किशन कौल की अध्यक्षता वाली तीन सदस्यीय खंडपीठ ने कहा कि पेंशन के प्रावधान को समाज कल्याण के उपाय का एक उदार अभिप्राय माना जाना चाहिए। इस मामले के अपीलकर्ता वी सुकुमारन ने केरल सरकार के मत्स्य पालन विभाग में 7 जुलाई 1976 को कैजुअल लेबर रोल सीएलआर वर्कर अनियमित कर्मचारी के तौर पर नौकरी शुरू की थी। उन्होंने वहां 29 नवंबर उन्नीस सौ तिरासी तक यानी सात वर्ष चार महीने और तेईस दिनों तक सीएलआर कामगार के तौर पर का योगदान उन्होंने अपना कार्य किया। केरल लोक सेवा आयोग के जिला अधिकारी ने उन्हें कन्नूर जिला स्थित राजस्व विभाग में लोअर डिवीजन क्लर्क एलडीसी के रूप में नौकरी करने की सलाह दी और उन्होंने वहां अपनी नौकरी शुरू कर दी। उसके बाद उन्हें 18 सितंबर उन्नीस सौ नवासी को नौकरी में नियमित कर दिया गया।
और बाद में उन्हें अपर डिवीजन क्लर्क के रूप में पदोन्नति भी दी गई। सेवानिवृत्ति की उम्र हासिल करने के बाद वह 31 दिसंबर 2008 को सेवानिवृत्त हुए। उन्होंने सेवानिवृत्ति के समय मिलने वाले पेंशन संबंधी लाभ के लिए एक रिट याचिका दायर की, जिसमें उन्होंने कहा था कि 7 जुलाई 1976 और 29 नवंबर उन्नीस सौ तिरासी के बीच सीएलआर कामगार के तौर पर उनकी आठ साल की क्वालिफाइंग सर्विस को भी पेंशन में शामिल किया जाए। उनकी रिट याचिका हाईकोर्ट में, हाईकोर्ट ने खारिज कर दी थी। दोस्तों, आपको बता दें कि उनकी अपील पर विचार करते हुए खंडपीठ ने कहा है कि पेंशन संबंधी प्रावधानों को समाज कल्याण के उपाय के तौर पर उदार अभिप्राय प्रदान किया जाना चाहिए। खंडपीठ में न्यायमूर्ति अजय रस्तोगी और न्यायमूर्ति अनिरुद्ध बोस भी शामिल हैं। कोर्ट ने कहा है, इसका अर्थ यह नहीं है कि नियम के विरुद्ध कुछ भी दिया जा सकता है, लेकिन इस बात को ध्यान में रखा जाना चाहिए कि इस तरह के पेंशन देने का मूल आधार सेवानिवृत्त कर्मचारी को बुढ़ापे में सम्मानित जीवन जीने के लिए साधन मुहैया कराना है और इस प्रकार के लाभ कर्मचारी को अनुचित तरीके से खासकर बारीकियों के आधार पर उसे वंचित नहीं किया जाना चाहिए। इस मामले में फैसले की शुरुआत में इस टिप्पणी से की गई है कि पेंशन सेवानिवृत्ति के बाद की अवधि के लिए एक सहायता है, यह कोई उपहार नहीं है जिसका भुगतान अपनी मर्जी से किया जाए, बल्कि यह सेवानिवृत्त कर्मचारी के बाद जो सम्मानित जीवन जीने के लिए जो समाज कल्याण का एक तरीका है। अपीलकर्ता पिछले तेरह साल से पेंशन का अपना दावा करते हैं, लेकिन वह इसमें असफल रहे, जबकि उनके बत्तीस सालों तक विभिन्न सरकारी विभागों में अपनी सेवाएं दी हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि प्रासंगिक सर्विस रूल को ध्यान में रखते हुए बेंच ने व्यवस्था दी कि अपीलकर्ता द्वारा सीएलआर कामगार के तौर पर दी गई सेवा भी अन्य सीएलआर कामगारों के समान ही पेंशन संबंधी लाभों में शामिल की जाए। कोर्ट ने राज्य सरकार को आठ सप्ताह के भीतर बकाया पेंशन का भुगतान करने के कड़े निर्देश दे दिए हैं। जी हां दोस्तों, ये अपडेट निकल कर आ रही थी। दोस्तों, फिर मिलते हैं जैसे ही कोई नई अपडेट पेंशन भोगियों या कर्मचारियों से संबंधित निकल कर आती है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।